हेलो फ्रेंड्स, मैं राधिका देवांगन आज आपको बताने जा रही हूँ class twelfth assignment number four December, subject है आपका इकोनॉमिक्स। इसमें आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, परिवार क्षेत्र में आय के चक्रीय प्रवाह की सचित्र व्याख्या कीजिए, है ना। अब देखो, आय के चक्रीय प्रवाह के दो क्षेत्रीय मॉडल में अर्थव्यवस्था में केवल दो, है ना, दो चीज़ है। जैसे घरेलू क्षेत्र मतलब क्या होता है, परिवार, उत्पादक क्षेत्र मतलब होता है आपका फर्म के बीच होने वाले जो चक्रीय प्रवाह हैं उसका हम क्या कर देंगे, अध्ययन करेंगे। तो देखो, सबसे पहले एंजिप्शन दिया है ना। अर्थव्यवस्था में केवल कितने क्षेत्र हैं, मैंने बताया दो क्षेत्र हैं, एक है घरेलू क्षेत्र, एक है उत्पादक क्षेत्र। घरेलू क्षेत्र मैंने क्या बताया था, परिवार, है ना। यह क्षेत्र क्या होता है, उत्पादक क्षेत्र को उत्पादन के कारकों की सेवाएं प्रदान करते हैं तथा उत्पादक क्षेत्र द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं का उपभोग करते हैं। मतलब क्या है, परिवार इन लोग क्या करते हैं, अंतिम वस्तु एवं सेवाओं का क्या करते हैं, उपभोग करते हैं। फिर आपका उत्पादक क्षेत्र, प्रोड्यूसर सेक्टर, यह अंतिम यह क्षेत्र अंतिम वस्तुओं सेवाओं को उत्पन्न करते हैं। उत्पादक क्षेत्र में क्या होता है, ये वस्तुएं एवं सेवाओं को क्या करते हैं, उत्पन्न करते हैं, जैसे श्रम, पूंजी आदि, है ना। फिर है सरकार का आर्थिक क्रियाओं पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। फिर है अर्थव्यवस्था एक बंद अर्थव्यवस्था है, अर्थात उत्पादक क्षेत्र द्वारा आयात वस्तुओं का निर्यात नहीं किया जाता। ये सब आप पढ़ लेंगे, है ना। अब देखो, इसमें जैसे मैंने बताया टू सेक्टर हैं आपके, है ना। देखो, एक है प्रोड्यूसर्स फर्म, एक है हाउस होल्ड, मतलब घरेलू परिवार उत्पादक फर्म। अब देखो, सबसे पहले गुड्स क्या दिया हुआ है आपको, कंजप्शन एक्सपेंडिचर, उपभोग व्यय। उसके बाद दिया है वस्तु एवं सेवा का फ्लो, रियल फ्लो कैसे होता है। फिर है भूमि, पूंजी, भूमि, श्रम, पूंजी, उद्यमिता, है ना, ये फैक्टर सर्विस है। फिर है उसके साधन भुगतान क्या है, लगान, मजदूरी, इंटरेस्ट, ठीक है। इसको आप पढ़ लेंगे, इसको मेरे को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर है आपका निम्नलिखित समंकों से आय एवं आय विधि के द्वारा राष्ट्रीय आय की गणना कीजिए। देखो, कर्मचारियों का पारिश्रमिक, हमको क्या करना है, राष्ट्रीय आय की गणना करना है आय विधि के द्वारा। हमको क्वेश्चन में दिया है मदे कर्मचारियों का पारिश्रमिक पंद्रह हजार, लगान पाँच हजार, लाभ पच्चीस हजार, ब्याज पाँच हजार, मूल्यह्रास एक हजार, सकल घरेलू विनियोग। अब देखो, आय विधि द्वारा राष्ट्रीय आय की गणना हम कैसे करेंगे। इसमें सबसे पहला है राष्ट्रीय आय बराबर क्या होता है हमारा, मजदूरी प्लस वेतन, मजदूरी, वेतन, लगान, ब्याज, लाभ अतिरिक्त, सार्वजनिक क्षेत्र का अतिरिक्त प्लस मिश्रित आय और स्व उपभोग के लिए वस्तु विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय प्लस प्रत्यक्ष कर। तो हम देखेंगे हमारे पास क्या है, पंद्रह हजार रुपये, है ना, लगान का पाँच हज़ार रुपये, लाभ का कितना है पच्चीस हज़ार रुपये और पाँच हज़ार किसका है हमारा, ब्याज का, है ना। इन सबको हम क्या करेंगे, टोटल करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, पचास हज़ार रुपये।
फॉर्मूला देख लेंगे आप, है ना। फिर है आपका निम्नलिखित सूचनाओं के आधार पर सकल घरेलू उत्पाद तथा सकल राष्ट्रीय उत्पाद ज्ञात कीजिए। फर्स्ट है आपका शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद कितना दिया है, पैंतालीस हजार, घिसावट व्यय सात हजार, आयात बारह हजार, निर्यात दस हजार, है ना। तो इसमें सबसे पहले हमको क्या निकालना है, सकल घरेलू उत्पाद तथा सकल राष्ट्रीय उत्पाद के। सकल घरेलू उत्पाद बराबर क्या होता है, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्लस घिसावट व्यय आयात निर्यात का अवशेष, ये फॉर्मूला है ना। अब देखो फोर्टी फाइव थाउजेंड दिया है शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, उसके बाद क्या दिया है हमको, उसमें हम क्या शुद्ध <coughs> घिसावट व्यय, घिसावट व्यय कितना दिया है प्लस हमको सात हज़ार रुपये। फिर हमको माइनस क्या करना है, उसमें माइनस करना है हमको दोनों आयात निर्यात के अंतर का जो है वो अवशेष कितना, दो हज़ार रुपये, कितना आ गया पचास हज़ार करोड़ रुपए। ये अमाउंट जो है आपको करोड़ में दिया गया है, ठीक है। फिर है सकल राष्ट्रीय उत्पाद, इसमें क्या कैसे निकालते हैं, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्लस घिसावट व्यय। शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद कितना है पैंतालीस हज़ार प्लस सात हज़ार कितना हो जाएगा बावन करोड़ रुपए, है ना। ये है आपका असाइनमेंट, जिसको समझ नहीं आएगा तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में मुझे मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद। और हाँ, आप, आप सब स्टूडेंट्स बोलते हैं कि इंग्लिश मीडियम का नोट्स चाहिए, तो मैं आगे भी आपके इंग्लिश मीडियम का ये असाइनमेंट डालूंगी आगे के वीडियो में आपके लिए।